नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं kajal narayan. बहुत स्वागत है आपका Good Morning India की खबरों में। भारतीय विदेश मंत्री S. Jaishankar आज सुबह America पहुंच गए हैं। वो अगले पांच दिन यानी कि 28 मई तक America के दौरे पर रहेंगे। संयुक्त राष्ट्र में भारत के राजदूत टी एस तिरुमूर्ति ने ट्वीट करके जानकारी दी है। 1 जनवरी 2021 को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत के प्रवेश के बाद विदेश मंत्री पहली बार न्यूयॉर्क आए हैं। कोविड संकट के बीच विदेश मंत्री Jaishankar के दौरा भारत की वैक्सीन जरूरतों के लिहाज से भी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। खासतौर पर ऐसे समय में जबकि America 8 करोड़ वैक्सीन डोज उपलब्ध कराने की घोषणा पहले ही कर चुका है। ऐसे में भारत की कोशिश उसका बड़ा हिस्सा हासिल करने की होगी। Jaishankar की अमेरिकी विदेश मंत्री टोनी ब्लिंकन, संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुतारेस और बाइडेन सरकार के अन्य आला अधिकारियों से मुलाकात होनी है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के जनवरी में सत्ता संभालने के बाद भारत के किसी वरिष्ठ मंत्री की ये पहली यात्रा है। Jaishankar वॉशिंगटन में अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन के साथ चर्चा करेंगे। वे अमेरिकी मंत्रिमंडल के सदस्यों और वहां के प्रशासन के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ द्विपक्षीय संबंधों के बारे में चर्चा करेंगे। समझा जाता है कि इस यात्रा के दौरान Jaishankar भारत में कोविड नाइन्टीन रोधी टीके के घरेलू उत्पादन को बढ़ावे देने के लिए America से कच्चे माल की आपूर्ति तेज करने पर जोर दे सकते हैं। साथ ही टीके के संयुक्त उत्पादन की संभावना के बारे में भी चर्चा करेंगे। मंत्रालय के बयान के अनुसार विदेश मंत्री की यात्रा के दौरान उनका भारत America के बीच आर्थिक और कोविड नाइन्टीन महामारी से जुड़े सहयोग को लेकर कारोबारी मंचों से संवाद का कार्यक्रम भी है। हत्या के मामले में आरोपी ओलंपिक पदक विजेता पहलवान Sushil Kumar को दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने रविवार को गिरफ्तार कर लिया। सुशील को दिल्ली के मुंडका इलाके से गिरफ्तार किया गया है। उसे स्कूटी के साथ पकड़ा गया। पुलिस ने स्कूटी को सीज कर दिया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक उसने स्कूटी एक लड़की से मांगी थी और बाद में उसी स्कूटी के साथ दिल्ली पुलिस ने पकड़ लिया। वहीं ये भी जानकारी मिलती है कि दिल्ली पहुंचते ही Sushil Kumar वेस्ट दिल्ली के हरिनगर में रहने वाली एक लड़की के घर गया और उससे स्कूटी ले ली। लड़की से स्कूटी लेने के बाद Sushil Kumar उसी पर सवार होकर अजय नाम के शख्स के साथ किसी से पैसे लेने जा रहा था। बताया जाता है कि गिरफ्तारी के डर से भाग रहे Sushil Kumar के पास पैसे खत्म हो गए थे। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने स्कूटी सीज कर दी है। Sushil Kumar से स्कूटी मालिक के बारे में और स्कूटी कहां से मिली उसके बारे में पूछा गया तो ओलंपिक पदक विजेता ने बताया कि वो स्टूडेंट है और उसका इस केस से कोई लेना देना नहीं है। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक जिस लड़की से Sushil Kumar ने स्कूटी मांगी वो लड़की भी स्पोर्ट्स से ही जुड़ी हुई है। जानकारी के मुताबिक पहलवान Sushil Kumar जब हरिनगर स्थित लड़की के घर गए तो फोन का इस्तेमाल नहीं किया। सुशील ने उस लड़की को फोन भी नहीं किया। Sushil Kumar सीधा लड़की के घर गए और उससे स्कूटी मांग ली। इसके अलावा ये भी जानकारी मिलती है कि Sushil Kumar डोंगल के जरिए इंटरनेट का इस्तेमाल कर रहा था और अपने करीबियों से लगातार संपर्क में था। Sushil Kumar इंटरनेट के जरिए ही फोन कॉल कर रहा था। इसके पीछे उसका मकसद था पुलिस की पकड़ से बचना। दूसरी तरफ Sushil Kumar से जुड़े इस मामले की जांच दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच करेगी। ये केस जल्द ही क्राइम ब्रांच को ट्रांसफर किया जा सकता है। फिलहाल लोकल पुलिस इस पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रही है।
coronavirus की दूसरी लहर के असर के बीच देश में ब्लैक फंगस का संकट जारी है। देश के अलग अलग हिस्सों में कई मामले सामने आ चुके हैं जो सरकार की चिंता बढ़ा रहे हैं। इसी बीच ब्लैक फंगस को लेकर स्टडी की गई, जिसके मुताबिक कुछ ऐसी चीजें हैं जो कोविड मरीजों में कॉमन है, जो ब्लैक फंगस की चुनौती के बारे में कुछ समझा सकती है। ये स्टडी 210 मरीजों पर की गई है, जिसमें सभी को एंटीबायोटिक्स दिया गया था। इसी के साथ ये लोग ब्लैक फंगस का शिकार हुए। मध्य प्रदेश के महाराजा यशवंत राव अस्पताल के डॉक्टर वीपी पांडे ने स्टडी को लिखा है, जिसमें दावा किया गया है कि जो ब्लैक फंगस के मरीज मिले हैं उसमें सिर्फ चौदह फीसदी ही स्टेरॉइड का इस्तेमाल किया गया था, जबकि स्वास्थ्य मंत्रालय ने इसे ही ब्लैक फंगस के पीछे मुख्य कारण बताया था। भारत में इस वक्त ब्लैक फंगस के 9000 से ज्यादा के सामने आ चुके हैं। करीब एक दर्जन राज्यों ने इसे भी कोरोना की तरह महामारी घोषित कर दिया है। स्टडी के मुताबिक ब्लैक फंगस के शिकारों में 30 फीसदी तक मृत्यु दर है। हालांकि ये पहले के मुकाबले कुछ हद तक कम है। ब्लैक फंगस के शिकार होने वालों में अठहत्तर दशमलव नौ फीसदी तक संख्या पुरुषों की है, जबकि इकतालीस फीसदी वो हैं जो कोरोना को मात देकर डिस्चार्ज हो गए थे। डायबिटीज के मरीजों को ब्लैक फंगस का खतरा ज्यादा बताया जा रहा है, लेकिन स्टडी में इक्कीस फीसदी ही मरीज ऐसे थे जिनमें डायबिटीज के कोई लक्षण थे। हालांकि कई मरीजों को डायबिटीज से शुरू कुछ अन्य दिक्कतें जरूर थी। ब्लैक फंगस के मरीजों में एक और चीज जो पाई गई है वो ये है कि अधिक मात्रा में स्टीम लेना भी ये मरीज के सामने आया है और यह हानिकारक भी हो सकता है। आईएम के कोची चैप्टर के पूर्व प्रमुख डॉक्टर राजीव जयवर्धन ने इसको लेकर चेताया। उन्होंने कहा कि शरीर में एक लेयर है जो हमें एक तरह के बैक्टीरिया से बचाती है, लेकिन अधिक मात्रा में स्टीम इसको नुकसान पहुंचाती है और ऐसे कई चीजें जो हैं वो सामने आ चुकी है। Good Morning India की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।